नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now Bharat के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर S. Jaishankar, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण यात्रा पे गए हैं टू russia, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूर। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये जो इनकी फोटो है ना, ये रिसेंटली वायरल हो गई थी। मैं जो ट्वीट है इनकी रिसेंट ट्वीट, ये मैं आपको दिखाता हूँ पहले। यहाँ पे आप देख पाएंगे Jaishankar साहब ने लिखा है how it started, ये जर्नी कैसे शुरू हुई थी, how it is going. और ये इनकी फोटो है, most recent photo in the Russian Federation. Now ये जो इन्होंने ट्वीट करी है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये यहाँ पर दिखा रहे हैं कि पहली बात इनकी लाइफ पर और ओवरऑल India पर भी russia यूएसएसआर का कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ा है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे, आपको एक ये सर्टिफिकेट जैसा दिखेगा, ये एक्चुअली एक टिकट है, आप कह लीजिए एक पास है। ये पास है 1962 का। उस टाइम Jaishankar साहब सिर्फ सात साल के थे। ये पास देखिए Jaishankar साहब को दिया गया था ताकि ये russia की कैपिटल मॉस्को में जो रेड स्क्वायर का एरिया है, इनका वीवीआईपी एरिया होता है, सारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो काफ़ी बार वहाँ पे सेलिब्रेशंस के लिए जाते हैं या फिर सेरेमनी के लिए जाते हैं, वहाँ पे इनको पास दिया गया था कि आप वहाँ पे जाके यूएसएसआर की जो उपलब्धियाँ हैं स्पेस में उसको सेलिब्रेट करने के लिए जो फंक्शन है ना, उसे आप अटेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप पूछोगे वेट, Jaishankar साहब जब सात साल के थे तब भी इनकी पहुंच यूएसएसआर तक थी कि यूएसएसआर में जाकर इनको पास मिलता था। वेल ऑब्वियसली यहाँ पे रीजन इसका ये है, Jaishankar साहब के जो पिताजी थे ना, के सुब्रमण्यम साहब, वो भी अपने आप में गवर्नमेंट ऑफ India में एक हाई रैंकिंग ब्यूरोक्रेट थे। यहाँ पे आप देख पाएंगे इनकी फोटो, ये थे के सुब्रमण्यम साहब, ये भारत सरकार में थे, यूनियन सेक्रेटरी, बहुत ज़्यादा हाई रैंकिंग ब्यूरोक्रेट थे। और इंदिरा गांधी जी के साथ इनके रिलेशंस काफ़ी ख़राब हो गए थे जब इंदिरा गांधी जी ने एज प्राइम मिनिस्टर इनको हटा दिया था as the union secretary of the government of India. तो उस टाइम सिंस ये इतने बड़े ब्यूरोक्रेट के बेटे थे, मोस्ट प्रॉब्ली उनको russia में बुलाया होगा इस फंक्शन के लिए। कई इंडियन ब्यूरोक्रेट्स मिनिस्टर्स को बुलाया गया था 1962 में इन यूएसएसआर। तो तब का पास जो है ना, ये Jaishankar साहब के पास पड़ा हुआ है और इन्होंने यहाँ पर ये पास शेयर किया है। यहाँ पे आप देख पाओगे रशियन में इनका नाम भी लिखा हुआ है। और ये देखिए, पोस्ट शेयर करना ना डिप्लोमेसी के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये रशियंस को भी एक संकेत दे रहे हैं कि हमारा इतिहास, हमारी जो हिस्ट्री है, इसे हम कितना करीब रखते हैं अपने दिल के। और देखो, एक ऐसे टाइम में जब पीएम मोदी ने फिर से स्किप कर ली है एनुअल समिट विद russia, इस टाइप की गर्मजोशी डिप्लोमेसी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं कहूँगा doctor S Jaishankar is either one of और the best foreign minister India ever got. मतलब इनको प्रॉपरली पता है कि किस कंट्री में क्या बोलना होता है, कहाँ पे आपका स्टांस क्या रहना चाहिए, ये बात इनकी इंपेकेबल है। और यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल था इंडियन एक्सप्रेस का, as PM Modi skips annual summit again. देखो 2023 में मोदी जी का वैसे बनता था russia जाना एक एनुअल समिट के लिए, मगर मोदी जी नहीं गए, इस बार समिट स्किप कर दिया। 2024 में उम्मीद है, मैं अगेन कुछ हंड्रेड परसेंट कह नहीं सकता, बट एक पॉसिबिलिटी है कि व्लादिमीर पुतिन India में आएंगे एक वन टू वन समिट के लिए। बट अगर वो नहीं भी हो पाता बिकॉज ऑफ सम रीजन, क्योंकि देखो प्रॉब्लम यही आती है, russia यूक्रेन वॉर बहुत लंबा खिंच गया है। आपको पता है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, एक साल दस महीने से ऊपर हो गए हैं russia यूक्रेन वॉर को, वॉर खत्म होने को नहीं आ रही। इंडियन गवर्नमेंट भी एक टाइम को ना यूरोपियन अमेरिकन को क्या रिस्पॉन्ड करे, काफी चीजें जस्टिफाई करनी मुश्किल हो जाती है। तो आप कह लीजिए India थोड़ा सा अभी एक प्रॉपर समिट कर नहीं रहा। हाँ, अगर वॉर में सीज फायर हो जाता है, कुछ एग्रीमेंट की बात शुरू हो जाती है यूक्रेन russia के बीच में कि कैसे वॉर को समाप्त करेंगे, तब आई थिंक समिट हो भी सकता है। नहीं तो जो करंट सिनेरियो है, अगर लगातार russia बॉम्ब करता रहता है यूक्रेन को, तो एक समिट की पॉसिबिलिटी कम है। नाउ चाहे पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन ना मिले, ठीक है, Jaishankar साहब का russia जाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। India ने यह इंश्योर किया है, चाहे high level PM president summit ना हो, Jaishankar साहब russia जा रहे हैं ना, तो यहीं पर आप कह लीजिए India एक मैसेज सेंड कर रहा है russia को कि you are still very important for us. और russia ने देखो भारत को ना एक बहुत ही बड़ा प्रस्ताव दिया है, जो मेरे हिसाब से इवेंचुअली इसको लेकर हमें मंथन करना होगा, सोच विचार करना होगा कि इस प्रपोजल के साथ हम आगे बढ़े या फिर रुक जाएं। और ये प्रपोजल है नेशनल करेंसी के विस्तार का। ये यहाँ पे आप देख पाओगे, ये रशियन में इनका प्रेस जो नोटिफिकेशन है, और यहाँ पे इसकी आप जो ट्रांसलेशन है देख पाएंगे। Focus will be on expanding the use of national currencies. और नेशनल करेंसीज का सिंपली यहाँ पर मतलब यही है, अल्टीमेटली ब्रिक्स करेंसी बनाने की बात यहाँ पर चल रही है। व्लादिमीर पुतिन बहुत एक्साइटेड है इस बात को लेकर कि ब्रिक्स कंट्रीज खुद अपनी करेंसी बनाएंगे। और मैं आपको बता दूं, ये भारत के लिए एक बहुत ही बड़ा हेडेक वाला डिसीजन होगा कि इसको केस में पार्टिसिपेट करे या ना करे, क्योंकि चाइना, russia और बाकी सब कंट्रीज हैं, ये सब तो आर फाइव को लेकर बहुत ज़्यादा उतावले हैं। आर फाइव के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, ये ब्रिक्स की करेंसी होगी। इसमें देखिए कुछ गोल्ड बैक्ड भी होगी, ये कुछ फिएट करेंसी बैक्ड भी होगी। और आर फाइव इसका नाम इसलिए होगा क्योंकि ब्रिक्स के जो पांचों देश हैं, इनकी करेंसी का नाम आर लेटर से स्टार्ट होता है, riyal, rupee, renminbi and the South African currency rand. तो इस बात का प्रस्ताव russia ने फिर से सामने रखा है। Jaishankar साहब ऑब्वियसली स्माइल करके हाथ मिला के वापस आ जाएंगे। कुछ इस पर अभी के लिए India कमिटमेंट नहीं करने वाला, क्योंकि मैं आपको बता दूं यूएसए बहुत गुस्सा होगा, बाय गॉड। आई मीन मैं इमेजिन कर सकता हूँ यूएसए <laughs> इनका मीडिया, आई मीन उस टाइम अगर जैसे India ने एग्री कर लिया ना कि आर फाइव हम बना रहे हैं, जो ह्यूमन राइट्स को लेकर यूएसए रोएगा, जो उनका मीडिया रोएगा, it will be something else, all together different level के सीन्स होंगे। तो देखना होगा कि यहाँ पर बात कहाँ जाती है। उसके अलावा russia ने एक प्रस्ताव ये भी दिया है कि दोनों russia और India मिलकर हाइड्रोकार्बन्स, मतलब कि ऑयल, नेचुरल गैस, ये हम एक्सप्लोर कर सकते हैं आर्टिक में। देखो इसको लेकर ना मैं पर्सनल, आप पर्सनल मुझसे ओपिनियन मांगे ना अगर, तो मैं एग्री करता नहीं हूँ कि ये करना चाहिए। समझाता हूँ आपको इसका रीज़न क्या है। नाउ जो आर्टिक रीजन है ना धरती का, यहाँ पे आप देख पाओगे ये प्लेनेट अर्थ है, ये है हमारा प्यारा भारत, और आप अगर नॉर्थ में जाओगे ना तो ये है आर्टिक।
आर्टिक देखिए कॉन्स्टेंटली पिघल रहा है, जो यहाँ पर आइस शीट्स हैं ये पिघल रही हैं और इसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी है russia, क्योंकि यहाँ पर शिपिंग लेन्स ओपन हो रही है। एक टाइम पर जहाँ पे बर्फ़ जमा करती थी वहाँ पे अब आप कार्गो निकाल सकते हो, आप बेसिकली ट्रेड कर सकते हो। और रशियन से आप अगर पूछो कि सर्दी कम करनी है तो वो लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल, क्योंकि सर्दी से वो लोग परेशान हैं। आप देखोगे वहाँ पे बहुत बर्फ़ होती है, तो टेम्परेचर जैसे जैसे धरती का बढ़ रहा है, russia अपनी तरफ से कह रहा है no problem, we accept it, but बाकी कंट्रीज़ के लिए ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि जैसे जैसे आर्टिक पिघलेगा जो पानी का स्तर है ये ओवरऑल बढ़ेगा, कई जगह बाढ़ आएगी, लोगों को प्रॉब्लम्स होंगी। तो अगेन इसको लेकर ना साइंटिफिक कम्युनिटी बटी हुई है कि क्या आर्टिक में माइनिंग करनी चाहिए, हाइड्रोकार्बन की जो एक्सप्लोरेशन है करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। चाइना तो उतावला बैठा है, इनको कोई मतलब नहीं है एनवायरनमेंट से या फिर आ, कोई मॉरल क्वेश्चन से, इनको जहां प्रॉफिट दिखेगा ये काम करेंगे। क्या हमको चाइना की तरह ही एक्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये डिपेंड करता है, ठीक है, कि आर्टिक में ये सब करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। It really depends on your perspective कि आप दुनिया को कैसे देखते हैं और ओवरऑल आप क्या मानते हैं कि जो एक बेनिफिट हमको दिख रहा है ये उठा लो, या फिर एक मॉरल ऑब्लिगेशन भी होती है because we are a very strong independent and democratic nation. तो वैसे बताइएगा अपने थॉट्स कि आपके हिसाब से आर्टिक में हाइड्रोकार्बन्स की एक्सप्लोरेशन भारत को करनी चाहिए या नहीं। मैं जानना चाहूँगा वैसे आपका ओपिनियन। तो अभी देखिए Jaishankar साहब पहुंचे हैं russia, बहुत सी डिस्कशंस होंगी रुपी रूबल पेमेंट को लेकर, डिफेंस इक्विपमेंट की सप्लाईज को लेकर भी कुछ मेजर डेवलपमेंट आती है, क्योंकि ये जो पूरा टूर है फाइव डेज़ का है, लंबे समय तक रुकेंगे ये russia में। तो कुछ अगर मेजर डेवलपमेंट और आती है तो बाद में मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। और Unacademy के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय, ये जो ऑफर्स हैं इनको आप यूज़ कर सकते हैं टू गेट discount. तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएंगे, आप यहाँ पर कोर्स ओपन करके you can use the code PD10 और आपको discount मिल जाएगा। और जो सेल्स टाइम टू टाइम आती रहती है इनका भी आप लाभ उठा पाएंगे। So this is the end of the video. Thanks for listening and as always may the gods watch over you.